एडियाबैटिक प्रोसेस एडियाबैटिक प्रोसेस इसमें आपने देखी है। एडियाबैटिक प्रोसेस का PV raise to gamma is equal to constant से जो टेम्परेचर वॉल्यूम और प्रेशर वॉल्यूम और प्रेशर टेम्परेचर का रिलेशन होता है, वो वाली चीज भी कभी-कभी आपकी पेपर में पूछी जाती है, तो वो चीज तो करके जाना, सीधा PV is equal to nRT लग रहा है। ऑलराइट, फर्स्ट लॉ से आप किस तरीके से मेयर्स रिलेशन डिराइव करते हो वो भी आपका जरूरी है, बिल्कुल सही बोल रहे हो सचिन, वो वाला भी चीज पूछी जा सकती है। सीपीसीबी से एक ना एक क्वेश्चन आता ही है, तो मेयर्स रिलेशन आ सकता है, वरना वो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम वाला जो हमने डिस्कस किया है वो आ सकता है, कुछ ना कुछ आपका आ सकता है। बाकी Thermodynamics में जो वर्क डन के एक्सप्रेशंस हैं वो आपके इंपॉर्टेंट है, साइक्लिक प्रोसेस के अंदर कितना वर्क डन हुआ है वो आपका इंपॉर्टेंट है, और कुछ खास इसमें आप लोगों ने पढ़ा नहीं है। बाकी बेसिकली वही रहता है कि, अम, सेकेंड लॉ आप लोगों के सिलेबस में, हीट इंजन आपके सिलेबस में, सेकेंड लॉ की स्टेटमेंट्स क्या हैं वो आपके लिए पूछी जा सकती है। बस इस चैप्टर में इतना सब कुछ ही है, ठीक है। तो एक एक करके इसके क्वेश्चन भी करने शुरू करते हैं बच्चों, आप लोग पहले सॉल्व करना, सॉल्व करके बताना, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बेटा। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही आ गया, फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की कुछ लिमिटेशंस होती हैं। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics जो रहता है उसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं, तो उसकी लिमिटेशंस बताओ। What are some limitations of first law of thermodynamics? First law of thermodynamics सब बच्चों ने पढ़ा है। अब दिक्कत ये रहती है कि उसके अंदर कुछ दिक्कतें भी हैं, बिल्कुल सही डायरेक्शन नहीं बताता। तो सबसे पहली तो यही चीज हो गई, it does not provide, it does not provide, so this is the first limitation, it does not provide any information, any information regarding the direction. ठीक है, very good, regarding the direction. हाँ, कार्नोट इंजन इसी में, बट कार्नोट इंजन तो आप लोगों का डिलीटेड है ना, I think. Carnot engine, heat engine, refrigerator वाला जो पार्ट है वो आप लोगों का तो सिलेबस में नहीं है अभी, तो उस पर ज्यादा फोकस करने की हमें जरूरत नहीं है। तो बिल्कुल सही बोल रहे हो, information regarding direction of heat हमें नहीं मिलती। दूसरी भी चीज बिल्कुल सही बोली कि जो अब हमने ये चीज सेकेंड लॉ के अंदर भी पढ़ी है, जब आप थोड़ा बहुत आपने जब हमने हीट का डिस्कस किया था तब भी पढ़ा था कि अगर आपके पास कोई इंजन है उसमें आप कुछ हीट सप्लाई कर रहे हो तो वो पूरी की पूरी हीट आपकी वर्क डन में कन्वर्ट नहीं हो पाएगी, कुछ ना कुछ लॉस होता ही है। तो फर्स्ट लॉ बोलता है कि मुझे इस चीज से कोई दिक्कत नहीं है, but this is not practically possible. So first law is unable to explain, first law जो है वो इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाता कि why is it not possible to convert the entire heat into mechanical work. ठीक है, तो यही बिल्कुल सही लिखा है विभा ने, तो वो लिख देते हैं हम यहाँ पर। It does not tell us anything about the condition, it does not tell us anything about the condition under which heat can be converted into, heat can be entire heat in which entire heat energy, in which entire heat energy Can be converted into mechanical work, can be converted into mechanical work. ठीक है, इसके बारे में ये कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करता, तो फर्स्ट लॉ यहाँ पर फेल हो जाता है। ठीक है, फर्स्ट लॉ ये दो जगहों पे फेल हो जाता है कि वो हीट एनर्जी मैकेनिकल वर्क में क्यों कन्वर्ट नहीं हो सकती, उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करता। ठीक है बेटा, वही है, एक तो direction of flow of heat के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा और आपको ये जो हीट एनर्जी और वर्क वाली चीज है उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा। अगर इसी को लंबे क्वेश्चन में भी इनको देना होगा तो बोलेंगे कि पहले बताओ कि फर्स्ट लॉ क्या होता है, उसके बाद ये लिमिटेशंस वगैरह बता दो। दिख रहा है बेटा, अब स्क्रीन विजिबल है सबको? ऑल राइट, दिख रहा है बेटा तनु अभी? चलो अब अगले क्वेश्चन पे चलें। ये सिंपल थियोरेटिकल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत की बात नहीं। Should we move on to the next question guys? एक बार रिपीट कर दूं बेटा, फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की लिमिटेशंस पूछी जा रही हैं, तो इसकी एक लिमिटेशन तो यही होती है कि वो आपको डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो के बारे में कुछ नहीं बताता, कि आपकी हीट फ्लो की डायरेक्शन क्या है उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता, कि हॉट से कोल्ड में फ्लो करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, फर्स्ट लॉ नहीं बताता। और एक और लिमिटेशन इसकी यही है कि फर्स्ट लॉ बोलता है कि हम पूरे की पूरी जो हीट एनर्जी है उसको कन्वर्ट कर सकते हैं वर्क डन में, उसको इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट हम लोगों ने पढ़ा है, हीट इंजन पढ़ा है, तो हमें पता है कि ये चीज नहीं हो सकती। बट फर्स्ट लॉ इस चीज में कोई भी दिक्कत नहीं करता। हाँ, सेकेंड लॉ जो है वो फर्स्ट लॉ की इसी लिमिटेशन को डील करता है, तो तभी सेकेंड लॉ दिया गया था ताकि एफिशिएंसी और कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जो होती है वो आपके सिलेबस में है नहीं वैसे, बट एफिशिएंसी और कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस के बारे में वो कमेंट कर पाए। ठीक है, ये चीज क्लियर है। अभी आगे चलूं? चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। So the next question is, write the expression of CV and CP of a gas in terms of gas constant R and gamma. ठीक है, आपको आर और गामा के बीच में जो, जो खाली आर और गामा से आपको सीवी और सीपी का एक्सप्रेशन लिखना है। साक्षी बेटा थियोरेटिकल क्वेश्चन था, फर्स्ट लॉ की लिमिटेशंस थी, एक बार नोट्स में देखना आपको समझ में आ जाएगा बच्चा। ये वाला क्वेश्चन देख लो, ये थोड़ा सा मैथमेटिकल क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहे हैं, you have to write the expression for CV and CP in terms of gas constant R and gamma. तो सबसे पहले सीपी और सीवी के बीच में दो रिलेशन होते हैं, एक तो यहाँ पर लिखा है that gamma is equal to CP upon CV, और एक और रिलेशन आपको पता है मेयर्स रिलेशन होता है, मेयर्स रिलेशन बताता है CP minus CV is equal to R. ठीक है बेटा, अभी एक ही क्वेश्चन हुआ है, ये सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं। ये दो रिलेशन होते हैं आपके सीपी और सीवी के बीच में। तो अब मुझे इसको रिप्रेजेंट करना है गामा और आर के फॉर्म में। तो सबसे पहले I can write CP as gamma CV, Is this okay? I can write CP as gamma CV, उसमें क्या दिक्कत है? तो यहाँ पर सीपी की जगह मेरे पास आ जाएगा gamma CV minus CV is equal to R. तो सीवी की क्या वैल्यू आ गई? CV into gamma minus one is equal to R आ जाएगा, है ना? तो यहाँ से मेरे पास सीवी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? R upon gamma minus one. बेटा एक ही क्वेश्चन हुआ है, थियोरेटिकल क्वेश्चन था कि फर्स्ट लॉ की लिमिटेशन क्या होती है, तो वो तो लिमिटेशन आपको पता ही है कि हीट फ्लो के बारे में, डायरेक्शन के बारे में कुछ नहीं बताता, और वर्क डन आपका पूरा का पूरा क्यों मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है वो नहीं बताता। ठीक है, सीवी की वैल्यू आ गई बेटा आर और गामा के टर्म्स में। सीपी यहाँ से लिख लो, सीपी आपको पता है कितना होता है, गामा मल्टीप्लाइड बाय सीवी, तो सीपी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Gamma R upon gamma minus one. Clear है ये चीज? Is this thing okay? Simple. Repeat कर दूं बेटा, गामा की वैल्यू सीपी अपॉन सीवी होती है, CP minus CV is equal to R आपका मेयर्स रिलेशन होता है, है ना, ये आप लोगों का मेयर्स रिलेशन होता है। तो यहाँ से मैंने लिख दिया that CP is equal to gamma CV, when I substitute that in Mayer's relation I get the value of CV. ठीक है, और यहाँ पर आपको पता है CP is equal to gamma CV से सीपी की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है विभा बच्चा? Vibha, Pooja, is it okay guys? ठीक है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ये स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन सारे सिंपल रहते हैं, अभी बाद में हम थोड़े से मुश्किल क्वेश्चंस पे पहुंचेंगे, अभी वाले सिंपल है। तो एक और सिंपल क्वेश्चन देख लो, साइक्लिक प्रोसेस याद है बच्चों को? साइक्लिक प्रोसेस क्या होती है? साइक्लिक प्रोसेस क्या होती है एक बार ये बताओ, याद दिलाओ मुझे, what is cyclic process? Very good. Cyclic process में इंटरनल एनर्जी की वैल्यू जीरो रहती है। साइक्लिक प्रोसेस ऐसी प्रोसेस है जहां पे आपका जिस इनिशियल पॉइंट से आपने अपना प्रोसेस शुरू किया है वहीं पे वापसी आ जाता है, है ना। Initial state is equal to final state, initial state is equal to final state, right. This is what cyclic process represents कि आपकी जो इनिशियल स्टेट रहेगी और जो आपकी फाइनल स्टेट रहेगी वो इक्वल के बराबर रहती है। ठीक है, initial state is equal to final state रहता है आपके पास। तो यहाँ पर आप ये भी देख सकते हो कि जो चेंज इन इंटरनल एनर्जी रहता है इस सिचुएशन में that is equal to zero, है ना। चेंज इन इंटरनल एनर्जी आपका पाथ फंक्शन होता है, स्टेट फंक्शन होता है बेटा। इंटरनल एनर्जी आपकी खाली स्टेट फंक्शन होती है, ठीक है। तो इंटरनल एनर्जी आपकी स्टेट फंक्शन होती है, तो डेल्टा यू की वैल्यू इस सिचुएशन में आपकी जीरो रहती है। ऑलराइट, यहाँ पर आपने बिल्कुल सही बोल रहे हो विशाल बेटा, बिल्कुल सही बोल रहे हो बच्चा। साइक्लिक प्रोसेस में एक और चीज देखिए कि अगर आपका पीवी कर्व है आपके पास, तो area enclosed in PV curve, area enclosed in PV curve जो होगा वो आप लोगों को वर्क डन देता है। Area enclosed in PV curve जो होता है वो आपको वर्क डन की वैल्यू देता है। और अगर ये क्लॉकवाइज होता है तो वर्क डन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है?
अगर इसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज होती है तो वर्क डन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है? Very good it is positive और अगर इसकी डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होती है क्लॉक के अगेंस्ट घूम रहा है तो वर्क डन की वैल्यू नेगेटिव आती है। तो ये सारी चीज़ें हमने इनफैक्ट जब हमने ये Thermodynamics का चैप्टर पढ़ा था तो फ़र्स्ट क्लास में ही हमने ये वाली सारी चीज़ें डिस्कस करी थी। तो यहाँ से अगर हमारे पास ये आइडियल मोनोएटॉमिक गैस है, इसके केस में वर्क डन का एक्सप्रेशन हम लोग निकाल सकते हैं। We can calculate the work done during this cycle right work done will only be equal to this area तो बताओ इसका एरिया कितना है? What is the area in this case work done कितना हो जाएगा? Area of ABCD work done will be equal to area of ABCD what is this area length कितनी है? लेंथ है ये टू we minus we के बराबर। This is two V this is V this pressure is equal to P this pressure is equal to two P तो लेंथ कितनी है इसकी? ये जो लेंथ है this is equal to P है ना? और ये वाली जो ब्रेड्थ है इसकी this is equal to V तो इसका जो वर्क डन है वो तो डायरेक्टली पीवी के बराबर आ गया। और पॉजिटिव है क्योंकि क्लॉकवाइज है। It is positive because it is clockwise so this is your final answer ठीक है, इस तरीके का कुछ और भी डायग्राम आएगा तो आंसर निकाल लोगे बेटा। वेरी सिंपल ठीक है तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं एक्सपेक्ट कर सकते हो। सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं। बेटा नेगेटिव आपका तब आता है, जैसे यहाँ पर आप देखो आपकी जो साइकिल है वो क्लॉकवाइज चल रही है है ना? यहाँ पे आपकी साइकिल क्लॉकवाइज चल रही है, अगर एंटी क्लॉकवाइज चलती है तब आपका नेगेटिव वर्क डन आता है। ठीक है, दोनों में आपको एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल ही निकालना है, बस आपको नेगेटिव या पॉजिटिव साइन लगा देना है based on the direction of the cycle. Is it okay Pooja बच्चा? सिंपल है ये वाली चीज़ तो। ओके हाँ, एरोस की डायरेक्शन पे, ठीक है, जैसे यहाँ पर देखो घड़ी की सुइयाँ जैसे घूमती है ये वैसे घूम रहा है ना, क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो क्लॉकवाइज का मतलब होता है वर्क डन की वैल्यू पॉजिटिव रहती है। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, जैसे क्लॉक घूमती है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में घूमेगा, तब आपका वर्क डन नेगेटिव रहता है। ठीक है, तो आगे अब थोड़े से डेरिवेशन वाले पार्ट को कर लेते हैं। डेरिवेशन वाले पार्ट में बच्चों को ज्यादा दिक्कत होती है। ठीक है बेटा, इसमें कुछ निकालना ही नहीं, आ तो गया आंसर, एरिया ही तो निकाला है इसका, है ना? इसमें कुछ दिक्कत हो रही है क्या विभा बच्चा? इसका सिंपल एरिया निकाला है मैंने, जो लेंथ है वो पी के बराबर है, जो दूसरी वाली लेंथ है इसकी वो वी के बराबर है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो भाई, एरिया आ जाएगा, है ना जी। हाँ, ये आपको यहाँ पर P to we given है, तो this volume is two V, this volume is V, this pressure is P, this pressure is 2P. So if you find out the work done, it will be directly equal to pressure multiplied by volume ना। AB side आपकी 2P minus P, P के बराबर हो जाएगी, AD side आपकी 2V minus V, V के बराबर हो जाएगी, तो लेंथ इनटू ब्रेथ करोगे PV आ जाएगा। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होती है पहले ये बताओ, थोड़ा सा आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। What is isothermal process?
आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होती है? वेरी गुड इस प्रोसेस में आपका जो टेम्परेचर रहता है, वो आपका कांस्टेंट रहता है। Temperature is constant in this case तो यहाँ पर इसका मतलब है कि चेंज इन टेम्परेचर आपका ज़ीरो रहता है। इंटरनल एनर्जी की क्या वैल्यू रहती है इधर? What is the value of internal energy internal energy की क्या वैल्यू रहती है? इंटरनल एनर्जी की वैल्यू भी मैम ज़ीरो रहती है। इंटरनल एनर्जी ज़ीरो क्यों हो रही है? Why is internal energy becoming equal to zero क्योंकि भाई इस सिचुएशन में आपका डी यू की वैल्यू ज़ीरो के बराबर है। ठीक है? डी यू जो होता है वो आपका होता है N C V D T तो अगर आपका टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं है तो इंटरनल एनर्जी भी आपकी कांस्टेंट रहेगी। तो इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर यही रहता है कि यहाँ पर आप जितनी भी हीट प्रोवाइड करते हो that is converted into work done ठीक है? जितनी भी आप हीट प्रोवाइड करते हो, वो आपकी वर्क डन में कन्वर्ट हो जाती है। Right right? और इसकी आप लोगों ने इक्वेशन भी देखी होगी, इसकी इक्वेशन क्या होती है? That PV is equal to constant this is the equation in this case PV is equal to constant होती है इसकी इक्वेशन है ना? तो पीवी आपका डायरेक्टली इक्वल टू आरटी हो जाता है ना? पीवी आपका डायरेक्टली इक्वल टू आरटी हो जाता है। तो यहाँ से आप प्रेशर की वैल्यू अगर मैं एक मोल ले रही हूँ तब आ रहा है। अगर आप एक मोल तो बेटा 645 की क्लास थी 15 17 मिनट्स हो चुके अब तो अब तो स्टार्ट करनी पड़ेगी। है ना? अगर मैं प्रेशर निकालती हूँ तो प्रेशर की वैल्यू आ जाएगी आर टी अपॉन we यहाँ से हम बेटा इसका वर्क डन का एक्सप्रेशन निकाल लेंगे। ठीक है? So consider that you are having one mole of a gas दोबारा समझा दूँ बेटा आइसोथर्मल प्रोसेस का मतलब होता है टेम्परेचर कांस्टेंट है। आइसोथर्मल प्रोसेस का मतलब है टेम्परेचर कांस्टेंट है मतलब डीटी की वैल्यू आपकी ज़ीरो के बराबर है। डीटी की वैल्यू ज़ीरो हो गई तो क्योंकि जो आपकी इंटरनल एनर्जी रहती है वो भी ज़ीरो हो जाती है। Internal energy is equal to NCV DT और यहाँ पे डीक्यू की value directly becomes equals to work done from the first law है ना? फ्रॉम द फ़र्स्ट लॉ आपका डीक्यू की वैल्यू डायरेक्टली वर्क डन के इक्वल हो जाती है। ठीक है? तो अब इसकी इक्वेशन होती है PV is equal to nRT let me say that I am having one mole अगर मेरे पास एक मोल है किसी भी गैस का so I can write this equation right guys I can write this ठीक है? हाँ तो एन को वन ले लिया ना मैंने वन मोल कंसिडर कर लिया, क्या दिक्कत है? तो इसको भी लिख देते हैं consider you are having one mole consider one mole of ideal gas enclosed in an isothermal container ऐसा लंबा लंबा लिखो enclosed in isothermal container ये आपको थियरी में ऐसे ही लिख के आना पड़ेगा, अगर ये आ गई तो। Enclosed in isothermal container ठीक है, आपका अगर कोई भी गैस है आपके पास जिसका एक मोल मैंने लिया है it is enclosed in isothermal container such that State changes from state changes from अब आपके पास इनिशियली कुछ P1 V1 था और आपकी फाइनल स्टेट है P2 V2 के बराबर। ठीक है, आपकी जो भी फाइनल स्टेट है वो P2 V2 के बराबर है। आपको वर्क डन निकालना है। तो वर्क डन का क्या एक्सप्रेशन पड़ा है? वर्क डन क्या होता है? Thermodynamics में वर्क डन क्या निकाला था? Work done is equal to integral of PdV इस तरीके का कुछ एक्सप्रेशन पड़ा है। हाँ बेटा, यही आंसर आएगा आपका। बेटा हाँ चेंज इन एनर्जी होती है ना ये ये अपने फ़र्स्ट लॉ से पढ़ा होगा ना कि dQ is equal to work done plus dU ठीक है तो अगर आपका डीयू की वैल्यू ज़ीरो है तो डीक्यू की वैल्यू वर्क डन के इक्वल आ जाएगी। है ना? माइनस नहीं आता बेटा पॉजिटिव ही आता है इस केस में प्लस पीवी के बराबर रहता है आपका वर्क डन तो यहाँ से मैं इसको यूज़ करके प्रेशर का ये वाला एक्सप्रेशन यूज़ करके वर्क डन की वैल्यू निकाल सकती हूँ। Is it okay guys कर लेंगे हम ये चीज़? ठीक है? बेटा डीयू जो होता है वो आपकी इंटरनल एनर्जी का चेंज है that is equal to NCV dt ठीक है that is equal to NCV dt तो dt अगर ज़ीरो है टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आपका इंटरनल एनर्जी भी चेंज नहीं होता ना। ठीक है शिवानी? चलो, अब आगे वर्क डन की डेरिवेशन कर लेते हैं। वर्क डन को आप लिखोगे इंटीग्रेशन ऑफ़ वॉल्यूम आपकी V1 से V2 change हो रही है PdV आपको इंटीग्रेट करना है। अभी प्रेशर की हमने क्या वैल्यू लिखी है? RT upon V तो वो मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकती हूँ। वो चीज़ मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकती हूँ जो हमने प्रेशर की वैल्यू लिखी थी। Right so what will I obtain I will get V1 से लेकर V2 RT upon V dV बेटा ये सारी की सारी चीज़ें हमने क्लास में पहले डिस्कस कर रखी हैं, अभी इतनी प्रॉब्लम्स क्यों आ रही है बच्चों को? ये वाली सारी चीज़ें क्लास में डिस्कस करी हुई है ना बेटा पहले, अब यहाँ से हम इंटीग्रेट कर देते हैं, है ना? आरटी इधर बाहर आ जाता है आपका आरटी वाला जो पार्ट है वो बाहर आ जाता है। अब आप जब v के टर्म्स में इसको इंटीग्रेट करते हो तो आपके पास कुछ लॉग की टर्म आती है। लॉग की टर्म आती है नहीं आती? है ना? तो चलो यहाँ पर एक काम करते हैं, n का टर्म ले ही लेते हैं। Suppose I am having nRT, suppose I am having nRT, तो n यहाँ पर बाहर आ जाएगा। ठीक है, बच्चे बोलते हैं कि मैम n के टर्म्स में निकालो, तो n के टर्म्स में निकाल दिया, ये nRT आ गया। शिवानी बेटा मुझे क्वेश्चन समझ नहीं आया आपका। ठीक है, तो अब जब इसको इंटीग्रेट करते हैं तो आपको पता है अगर आप dx upon x को इंटीग्रेट करते हो you get natural log of x, that is your answer. तो जब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगी मेरे पास वर्क डन की वैल्यू आ जाती है N R T log of velocity, log to the base e of velocity, इसको नेचुरल लॉग कहते हैं, from v1 to v2। ठीक है, is this okay?
बेटा टी ज़ीरो नहीं है आपका, टेम्परेचर ज़ीरो नहीं है, चेंज इन टेम्परेचर ज़ीरो है, तो इंटरनल एनर्जी ज़ीरो हो जाएगी ना। इंटरनल एनर्जी की value N C V D T के बराबर होती है ना बच्चा, तो अगर टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा तो इंटरनल एनर्जी थोड़ी चेंज होएगी। अभी क्लियर है? राइट? टेम्परेचर कांस्टेंट है ना, डीटी की वैल्यू ज़ीरो है, कोई टेम्परेचर तो होगा ही बट टेम्परेचर ज़ीरो है, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में बात कर रहे हैं बेटा। नेचुरल लॉग में सबकी वैल्यूज़ अलग अलग होती हैं, एल एन टू अलग होता है, एल एन थ्री अलग होता है, सबकी वैल्यूज़ अलग अलग आती है बच्चा, ठीक है। वो पूरी एक टेबल होती है आपकी, वो याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है आज सच, वो एक टेबल सी रहती है उसकी। शिवानी बच्चा थोड़ा सा रिवीजन करो केटीजी चैप्टर का। एन आपके नंबर ऑफ़ मोल्स होते हैं, जो भी आपके नंबर ऑफ़ मोल्स है, सीवी आपकी specific heat capacity at constant volume रहती है। तो ये देखा है ना कि सीवी की वैल्यू आपकी D Q by D T होती है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे होती है ना वो आपकी वैल्यू। जब आप कांस्टेंट सॉरी कांस्टेंट वॉल्यूम की अगर आप बात कर रहे हो तो अगर आपका टेम्परेचर कांस्टेंट होता है यहाँ पर, तो आपके पास जो वैल्यू रहती है डी क्यू की value directly becomes equals to that, so you get the value of du as NCV dt। ये पढ़ा तो हुआ है बच्चा, ठीक है। एक बार पहले थोड़े से नोट्स रिवाइज करो बेटा, ठीक है। सुबह सुबह का देखो जो आपके पास टाइम बचता है ना उसके अंदर आप चैप्टर रिवाइज किया करो, वरना फिर क्लास का फ़ायदा नहीं रहेगा। अगर कुछ भी समझ नहीं आएगा क्लास में तो फिर फ़ायदा क्या है, है ना बेटा। तो जो सुबह का टाइम है उसमें पहले आप लोग चैप्टर्स अपने सारे रिवाइज किया करो, ताकि इस क्लास में हम क्वेश्चन सॉल्व करें तो आप लोगों की अच्छे से रिविजन हो, ठीक है बच्चा। तो अब यहाँ पर जब आप इसको लगाओगे तो वर्क डन की वैल्यू आपकी आ जाएगी N R T log of V two L N V two minus L N V one, ठीक है। फिर इधर भी आप एक वो लॉ लगा सकते हो मैथ्स का, तो यहाँ से आपके पास वैल्यू आ जाएगी N R T L N V two upon V one. हाँ एक ही दिन है तभी मैं बोल रही हूँ, एक बार करवा दूँगी बेटा, एक बार पूरी होने तो फिर स्टार्टिंग से ही बता दूँगी, पर तभी मैं बोल रही हूँ कि एक ही दिन है तो रिविजन करो, सेल्फ स्टडी करना बहुत जरूरी है। क्लासेस में आना इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्लासेस में हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, बट उसके अलावा जो आपके पास सुबह का टाइम मिल रहा है या फिर जो भी बच्चा रात को पढ़ रहा है, दोनों केसेस में आप अपनी सेल्फ स्टडी मत छोड़ो। विजिबल है बच्चों? तो यहाँ से आ गया, बस वर्क डन का यही एक्सप्रेशन रहता है, इसको आप अलग अलग फॉर्म में लिख सकते हो, ठीक है। इसको क्योंकि हमें पता है कि PV is equal to constant रहता है, तो इसको आप N R T L N P one upon P two के फॉर्म में भी लिख सकते हो। And you can also write it in the form of log to the base ten. तो log to the base ten के फॉर्म में आप लिख सकते हो इसको एज 2.303, 2.303 के फॉर्म में आप इसको लिख सकते हो N R T log to the base 10 V2 upon V1, and this is also equals to 2.303 nRT log to the base 10 um, P1 upon P2. Right? Is this okay guys? ये चीज ऐसे दिमाग में बन गई कि हाँ कैसे करना है आइसोथर्मल प्रोसेस का डिराइव वर्क डन?
क्लियर है बेटा यहाँ तक? बेटा वो मेजरली जो क्वेश्चंस है आपके सपोर्ट मटेरियल के हैं तो वहीं पे आपकी आंसर शीट भी होती है सपोर्ट मटेरियल के अंदर ही। ठीक है बच्चों तो वहाँ से आप एक बार देख सकते हो, अगर किसी क्वेश्चन में पर्टिकुलरली प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे भेजो, उसका आंसर फिर मैं लिख के भेज देती हूँ आप लोगों को। एक बार रिपीट कर देती हूँ स्टार्टिंग से आइसोथर्मल प्रोसेस का मतलब क्या होता है? शिवानी चौधरी को भी थोड़ा अनक्लियर है, साक्षी को भी थोड़ा अनक्लियर है तो एक बार स्टार्टिंग से रिपीट कर रही हूँ। बेटा आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर आपको वर्क डन का एक्सप्रेशन निकालना था दैट वाज द क्वेश्चन तो आइसोथर्मल प्रोसेस का मतलब क्या होता है कि टेम्परेचर आपका कांस्टेंट रहता है। मतलब डीटी की वैल्यू ज़ीरो होती है चेंज इन टेम्परेचर की वैल्यू ज़ीरो के बराबर होती है है ना? अगर आपका चेंज इन टेम्परेचर ज़ीरो है तो इंटरनल एनर्जी कितनी होती है? इंटरनल एनर्जी को हम कैसे लिखते हैं? एनसीवी डीटी के टर्म्स में लिखते हैं। तो क्योंकि यहाँ पर भी तो डीटी वाली टर्म है तो डीयू की वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी। डीयू की वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि जो भी आप हीट सिस्टम में सप्लाई कर रहे हो that is directly being used up where it is being used up to do work ठीक है, ये वाली जो हीट है आपकी it is directly being used up to do work alright तो यहाँ से हम लिखते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस का एक्सप्रेशन अब इस सिचुएशन में अगर हमें वर्क डन निकालना है तो सपोज़ कि आपके पास एन मोल्स हैं, यहाँ पे मैंने एन के टर्म में चेंज कर दिया। तो सपोज़ आपके पास एन मोल्स हैं आइडियल गैस के PV is equal to nRT equation होती है तो प्रेशर की आप वैल्यू एनआरटी अपॉन we के टर्म्स में लिख सकते हो। तो अगर आपकी जो स्टेट है वो P1 V1 से कुछ चेंज कर रही है P2 V2 पे आइसोथर्मल कंडीशन के अंदर वर्क डन आपके पास कितना होता है? इंटीग्रल ऑफ़ पीडीवी तो अब मेरे पास मैथमेटिकल चीज़ है। अगर मैं इसको V1 से लेकर V2 तक इंटीग्रेट करती हूँ प्रेशर की वैल्यू मुझे पता है एनआरटी अपॉन वी है। तो एनआरटी जो है वो कांस्टेंट है, वो बाहर आ जाएगा। डीवी अपॉन वी को मुझे इंटीग्रेट करना है। बेटा आपका वर्क डन जो होता है वो पीडीवी होता है ना, छोटा सा वर्क डन कितना होगा? अगर वॉल्यूम आपकी वी अमाउंट से चेंज हो रही है तो छोटा सा वर्क डन कितना होगा? आपका पीडीवी के बराबर हो जाएगा। उसको जब आप इंटीग्रेट करते हो then you will obtain the expression for work done in the entire process right so यहाँ पर मैंने वही किया है कि dv अपॉन we को इंटीग्रेट कर दिया और मेरे पास लॉग की टर्म आ गई है। I get ln v2 minus v1 if you integrate this and you get the final expression of work done ठीक है? Is it okay guys clear है बेटा? हाँ पीडीवी आपका स्मॉल वर्क डन होता है डीडब्ल्यू होता है, उसको इंटीग्रेट करते हो तो वर्क डन आ जाता है। ठीक है तो थोड़े से अब आगे और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये प्रोसेसेस वाला पार्ट जो है वो आपका इंपॉर्टेंट है। बेटा इंटीग्रेट करना कैसे सिखाएँ? इंटीग्रेट में मैं बता रही हूँ कि एक फॉर्मूला है, ये आपका ये लंबा सा सांप है, उसके आगे अगर आपके पास dx अपॉन एक्स लिखा हुआ है तो उसको इंटीग्रेट करके एल एन एक्स आ जाएगा। ठीक है so this is what you will obtain यहाँ पर आपके पास dv अपॉन we है, इसको इंटीग्रेट करोगे तो एल एन वी आ जाएगा। ठीक है बेटा तो छोटे छोटे आपके ये एक्सप्रेशंस हैं, इनको आप याद रखने की कोशिश करो कि इंटीग्रेशन के एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, जहाँ पे भी ये सांप वाला तरीका देखे वहाँ पे ये लगा देना। हाँ पी आपका प्रेशर है ना बेटा। पी प्रेशर है वी वॉल्यूम है टी टेम्परेचर है सिंपल सिंपल चीज़ें हैं ये। प्रेशर पी से शुरू होता है तो उसको पी लिख दिया टेम्परेचर टी से शुरू होता है तो उसको टी लिख दिया वॉल्यूम we से शुरू होती है तो वी लिख दिया। तो चलो ग्राफ का क्वेश्चन देख लेते हैं सिंपल है ये वाला क्वेश्चन ठीक है, ग्राफ वाले जो क्वेश्चन रहते हैं वो डिफिकल्ट नहीं होते, वो सिंपल ही होते हैं। आपको ये वाला तो क्वेश्चन और भी सिंपल है, आपको ये तीनों के तीनों प्रोसेसेस आइडेंटिफाई करनी है कि ये तीनों के तीनों प्रोसेसेस कौन सी हैं। ठीक है बेटा, इंटीग्रेशन चैप्टर मैथ्स वालों का आता है जब ट्वेल्थ क्लास होती है तब आता है, वो भी सेकंड टर्म के अंदर आता है। बाकी इंटीग्रेशन आप लोगों की मेजोरिटी जो इंटीग्रेशन होती है वो आपकी पहले ही कवर हो जाती है। अभी हम ट्राई करेंगे कि अगर हमारी मार्च में या फिर अप्रैल में एक्स्ट्रा क्लासेस लगेंगी ना, तब हम ट्वेल्थ क्लास को स्टार्ट करने से पहले ये वाली जो क्लास है उसको कवर करेंगे। ठीक है, ये जो इंटीग्रेशन है, डिफरेंशिएशन है, थोड़े से मैथमेटिकल टूल्स कवर करेंगे, वरना आप लोगों को ट्वेल्थ भी समझ नहीं आएगी। ठीक है, ऑल राइट, थर्ड प्रोसेस बच्चे आइसोथर्मल बोल रहे हैं, बाकी बच्चे बताओ सही लग रहा है? आइसोथर्मल है तीसरी प्रोसेस। ठीक है, सेकंड प्रोसेस कौन सी है? What is second process? First isothermal लग रही है, फर्स्ट नहीं है आइसोथर्मल बेटा, आइसोथर्मल आपकी थर्ड प्रोसेस है। सेकंड प्रोसेस आपकी एडियाबैटिक है इधर, सेकंड प्रोसेस आपकी एडियाबैटिक प्रोसेस है सेकंड वाली, और जो फर्स्ट प्रोसेस है उसमें आपकी वॉल्यूम कांस्टेंट रह रही है, सो दैट इज आइसोकोरिक. ठीक है, पिछले केस में हमने आइसोथर्मल पढ़ रही थी, तो इस वाले में बाकी सारी प्रोसेसेस मैंने दे दी है। ठीक है, फर्स्ट वाली जो प्रोसेस है उसमें आप देख सकते हो कि वॉल्यूम आपकी कांस्टेंट रह रही है, तो आपका ये आइसोकोरिक प्रोसेस है। कैसे आइडेंटिफाई करते हो? गुड क्वेश्चन, इसका हम देखते हैं। सबसे पहले अगर आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में बात करते हो, आइसोथर्मल प्रोसेस के केस में क्या इक्वेशन होती है? PV is equal to constant, है ना। आइसोथर्मल के केस में यही इक्वेशन होती है, PV is equal to constant. तो अब बच्चों को याद होगा कि जब हमने इसका स्लोप निकाला था कि आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर स्लोप कितना आता है, तो क्या आया था बेटा, स्लोप की वैल्यू कितनी आई थी? स्लोप की वैल्यू कितनी आई थी? डीपी, इसको अगर करते हैं तो डीपी अपॉन डीवी की वैल्यू जो है वो आपके पास आती है माइनस पी बाई वी के बराबर। So this is the slope for isothermal process. तो इसका जो ग्राफ रहता है वो इसी तरीके से प्लॉट होता है, प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहते हैं। अब अगर हम एडियाबैटिक प्रोसेस के बारे में बात कर रहे हैं तो एडियाबैटिक प्रोसेस के केस में आपकी इक्वेशन ही चेंज हो जाती है, है ना। एडियाबैटिक प्रोसेस के केस में आपकी इक्वेशन होती है PV raise to gamma is equal to constant, PV raise to gamma is equal to constant. तो यहाँ पर जब हम लोगों ने स्लोप निकाला था तो हमारे पास स्लोप आया था minus gamma P by V के बराबर। This was the slope which we obtained guys, this was the slope which we obtained. ठीक है, तो इसका मतलब यही है कि जो स्लोप है एडियाबैटिक प्रोसेस का वो ज्यादा है as compare to isothermal process. तो अगर आप आइसोथर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस को कंपेयर करते हो ना पी और वी कर्व पे, तो आइसोथर्मल प्रोसेस ऐसे रहती है, एडियाबैटिक प्रोसेस का स्लोप थोड़ा ज्यादा आता है। ठीक है, दिस इज आइसोथर्मल, उसका स्लोप आपका कम रहता है, ये आपकी एडियाबैटिक होती है। दिस इज एडियाबैटिक प्रोसेस, इसका स्लोप ज्यादा रहता है। ठीक है, तो यहाँ से आप ग्राफ से देख सकते हो कि जिसका स्लोप ज्यादा है वो वाली प्रोसेस एडियाबैटिक होगी, जिसका स्लोप कम है वो वाली प्रोसेस आपकी आइसोथर्मल होगी।
ठीक है एडिशनली अब जब आप ये वाली बात कर रहे हो जो फ़र्स्ट वाला ग्राफ है तो वो तो आप डायरेक्टली देखो कि यहाँ पर आपकी वॉल्यूम जो वैल्यू है वो कांस्टेंट रह रही है। ठीक है whatever this value of volume is that is remaining constant so that is why this process is the process जहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट रहती है it is isochoric process is it okay guys अभी समझ में आया बेटा? ग्राफ वाली चीज़ सबको समझ में आ गई? ये स्लोप वाली चीज़ भी नोट डाउन कर लो। ठीक है, ये स्लोप वाली चीज़ भी पूछी जाती है कभी कभी तो इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है बेटा क्वेश्चंस हुए हैं। क्वेश्चंस के अलावा तो क्या ही होएगा, ठीक है मनसा बेटा, थोड़े से क्वेश्चंस मिस हो गए, वो नोट से सॉल्व करने की कोशिश करना। ठीक है बेटा डिपेंड करता है यार पीटी ग्राफ में अगर चेंज करना है तो कर लो। आइसोकोरिक प्रोसेस की अगर बात करोगे तो आपको पता है कि वॉल्यूम कांस्टेंट है। वॉल्यूम कांस्टेंट होने का मतलब pressure is directly proportional to temperature तो सीधी लाइन बन जाएगी। आइसोथर्मल प्रोसेस में आपका जो टेम्परेचर है वो चेंज ही नहीं करेगा तो तब आपकी सीधी लाइन आ जाएगी। सेम कॉन्सेप्ट से आप कोई भी ग्राफ बना सकते हो। कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, बस ग्राफ आपका वैसे ही बन जाता है। ठीक है इज़ दिस ओके गाइस आगे चले, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करें। ठीक है क्रिस्टल क्लियर तो आ जाओ बेटा। चलो ये स्लाइड की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है ब्लैंक स्लाइड डाली थी मैंने। इस पे आ जाओ second law of thermodynamics second law of thermodynamics की दो स्टेटमेंट कौन सी होती है? ये आपके सिलेबस में है हीट इंजन आपके सिलेबस में नहीं है बट सेकंड लॉ आपके सिलेबस में है। तो इसकी जो दो स्टेटमेंट होती है, एक तो आपकी होती है केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट ठीक है, एक आपकी होती है Kelvin Planck statement very good एक आपकी होती है क्लॉशियस स्टेटमेंट तो ये वाली भी हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ी है केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट और क्लॉशियस स्टेटमेंट कि केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट चाहती है कि मेरी जो एफिशिएंसी है वो कभी हंड्रेड परसेंट ना हो और क्लॉशियस स्टेटमेंट चाहती है कि कोफिशिएंट ऑफ़ परफॉर्मेंस जो है वो कभी इंफिनिटी ना हो। Right that is what these two statements want तो केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट क्या बोलती है? That it is impossible to construct Kelvin Planck statement यही बोलती है कि ऐसा हो ही नहीं सकता। It is impossible to construct a heat engine it is impossible to construct a heat engine बेटा विजिबल हो रही है सबको स्क्रीन बच्चों? Which would convert entire heat energy absorbed, entire heat energy absorbed into work. ठीक है तो ये आपका जो फ़र्स्ट लॉ है, जो फ़र्स्ट लॉ चीज़ नहीं कर पा रहा था, वो आपका सेकंड लॉ कर रहा है। फ़र्स्ट लॉ में कोई दिक्कत नहीं थी कि भाई आप जितनी भी हीट दोगे वो वर्क डन में कन्वर्ट हो सकती है बट हमने प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया कि दैट इज़ नॉट पॉसिबल ठीक है तो केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट यही बोल रही है कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप कोई भी हीट इंजन बना दो जहाँ पे सारी की सारी हीट एनर्जी जो एब्जॉर्ब हो रही है वो आपकी वर्क डन में कन्वर्ट हो जाए। क्लॉशियस स्टेटमेंट जो है वो आपकी एक तरीके से रेफ्रिजरेटर से डील करता है। तो क्लॉशियस स्टेटमेंट क्या बोलता है?
नो प्रोसेस इज़ पॉसिबल अब ऐसी प्रोसेस पॉसिबल नहीं है। नो प्रोसेस इज़ पॉसिबल अब रेफ्रिजरेटर क्या करता है कि ठंडी जगहों से जो ठंडक है वो ले रहा है, ठंडी जगहों से जो आपकी ठंडक है वो रेफ्रिजरेटर एब्जॉर्ब करता है और उसको गर्म जगहों पे भेजता है। तो अब ये बोल रहा है कि ऐसी कोई प्रोसेस पॉसिबल नहीं है where where sole result sole result is transfer of heat, sole result is transfer, where sole result is transfer of heat from colder object to hotter object, from colder object, अच्छा फिर से रुक गया क्या? बच्चों के ऐसे हैंड रेज होते हैं मैं समझ जाती हूँ। <laughs> Where sole result is transfer of heat from colder object to hotter object. ठीक है, तो अब ये बोलता है कि ऐसी कोई प्रोसेस पॉसिबल ही नहीं है भाई कि जहाँ पे आप ठंडी जगह से हीट लेकर गर्म जगह पे दे रहे हो without doing any work on it. ठीक है, अगर आप उस पर कोई काम नहीं कर रहे तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि खाली यही हो रहा हो कि ठंडी जगह से आपने हीट ली, जो ठंडा है वो ली और गर्म जगह पे ट्रांसफर कर दी। क्योंकि अगर ऐसा हो जाता है तो वही है कि आपका अल्फा जो होता है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जो होता है, वो आपका इन्फिनिटी हो जाता है। ठीक है, ये स्टेटमेंट्स क्लियर है बेटा सबको? Are the statements okay? Yes ma'am, no ma'am? Simple है ये वाली स्टेटमेंट्स भी। ठीक है, तो अब आ जाओ एक थोड़े से न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। This is a numerical question. ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आप लोगों को करवा रखा है, तो ऐसे कंफ्यूज नहीं होना, इस तरीके के क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये और सिंपल न्यूमेरिकल है, आई थिंक आपके उसी का है, जो आपका सपोर्ट मटेरियल है उसी का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको बोला क्या है ये समझो, आपको बोला है कि दो आपके पास गैसेस हैं जो इनिशियली सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे हैं। ठीक है, आपके पास गैस है, गैस को कैसे बनाया जाए यार, चलो स्टेट बना देते हैं। आपके पास कोई भी गैस है जिसका इनिशियली प्रेशर है P, वॉल्यूम है V, टेम्परेचर है T, और सेम गैस है आपके पास, दूसरी गैस में भी प्रेशर V है, प्रेशर P है, वॉल्यूम V है, टेम्परेचर T के बराबर है। फिर से रुका हुआ, ठीक है। अभी आपको क्या बोला है कि इस गैस को आपने कंप्रेस कर दिया आइसोथर्मली V से लेकर V by two तक। So now you have changed the, आपका कुछ प्रेशर हो गया P, क्या लिखे यहाँ पे प्रेशर की वैल्यू, आपका प्रेशर हो गया कुछ भी, आपकी प्रेशर की वैल्यू आ गई, और आपकी जो वॉल्यूम है दैट हैज बिकम हाफ, आपकी जो वॉल्यूम है that has become half. So this process has happened isothermally. ठीक है, विजिबल नहीं है क्या बेटा स्क्रीन?
ये वाली जो प्रोसेस है, ये आपकी आइसोथर्मली हुई है। जो ये प्रेशर और वॉल्यूम आपका चेंज हो रहा है so this process has happened isothermally ये आपकी आइसोथर्मली प्रोसेस हुई है। अभी विजिबल है बेटा? अब दूसरे केस में आपको क्या बोला है कि यहाँ पर भी आपका प्रेशर और वॉल्यूम चेंज किया गया है, आपकी वॉल्यूम को उसी वाले केस में कंप्रेस कर दिया गया है। Let me say that this pressure ये वाला जो प्रेशर है this pressure is equal to P two क्या लिखे यहाँ पे, क्या लिखे प्रेशर प्रेशर आपका पी आई के इक्वल है आइसोथर्मल के लिए। यहाँ पे आपका जो नया प्रेशर है वो पी ए के इक्वल है। ठीक है तो यहाँ पे आपका जो नया प्रेशर है that is again equal to some pressure multiplied by V by two volume आपकी we by two तक ही कंप्रेस करी गई है। खाली डिफरेंस ये है कि फ़र्स्ट वाले केस में आइसोथर्मल के तरीके से कंप्रेस किया गया है, यहाँ पर आपका एडियाबैटिकली कंप्रेस किया गया। ठीक है तो आप लोगों से पूछा है कि इन दोनों प्रेशर के बीच में रिलेशन बता दो, कौन सा प्रेशर ज़्यादा होगा वो बता दो। क्वेश्चन समझ में आया सबसे पहले? Is the question okay guys ठीक है, अगर ये आपका P1 है, ये आपका V1 है, ये भी आपका P1 है, ये भी आपका V1 के बराबर है। ठीक है बच्चों तो आपको बोल रखा है कि इनिशियल स्टेट आपकी सेम है, फाइनल स्टेट आपकी सेम है, बस दोनों केसेस में आपका एक में आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन किया है, दूसरे में एडियाबैटिक किया है, तो दोनों के प्रेशर को आप लोगों को कंपेयर करना है। कैसे करेंगे कंपेयर? आइसोथर्मल की इक्वेशन क्या होती है? What is the equation in the case of isothermal? PV is equal to constant होती है इक्वेशन बेटा। PV is equal to constant होती है इक्वेशन आइसोथर्मल के केस में, so we can use that equation here. मेरे पास क्या आ जाएगा? P1 V1 must be equal to PI multiplied by V by two. तो PI की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये PI की वैल्यू कितनी आ जाएगी? PI की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये V से V cut जाएगा, PI will directly come out to be equal to two of the initial pressure. ठीक है, यहाँ से वन हटा ही देते हैं, उससे आप लोगों के लिए इजी हो जाएगा, वन हटा देते हैं। ये चीज समझ में आई कि जो आइसोथर्मल वाली प्रेशर है उसकी value two multiplied by initial pressure आ गई। अब आइसोथर्मल के केस में क्या डिफरेंस होएगा एडियाबैटिक से? एडियाबैटिक में क्या इक्वेशन होती है? What is the equation for adiabatic process? PV raise to gamma is equal to constant. तो मैम यहाँ पर ये गामा का फैक्टर आ गया इंपॉर्टेंट, तो मेरे पास क्या इक्वेशन बन जाएगी? PV raise to gamma must be equal to PA V by two raise to gamma.
ठीक है, यही इक्वेशन बन जाएगी बेटा। PV raise to gamma is equal to PA V by two raise to gamma. यहाँ से भी आपका V raise to gamma, V raise to gamma का फैक्टर तो कट गया। आपके पास आएगा क्या कि एडियाबैटिक के केस में pressure is equal to two raise to gamma multiplied by the initial pressure. Is this okay guys? ये चीज विजिबल है आपको? समझ नहीं आया? एक बार फिर से बताती हूँ बेटा। दोनों केसेस में आपको इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट तो सेम दे रखी है, ठीक है। आपका इनिशियल प्रेशर पी है, इनिशियल वॉल्यूम वी है दोनों स्टेट्स के अंदर। फाइनल प्रेशर पी ए है एडियाबैटिक में, फाइनल प्रेशर पी आई है आइसोथर्मल में। वॉल्यूम आपकी we by two हो रही है दोनों केसेस के अंदर, ठीक है। अगर आप आइसोथर्मल प्रोसेस की बात करोगे तो PV must be constant, right Payal बेटा? PV must be constant if you are talking about isothermal process. तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, इनिशियल स्टेट में पी, इनिशियल स्टेट पे वॉल्यूम वी, फाइनल स्टेट में पी आई, वॉल्यूम आपकी we by two. तो pressure in case of isothermal मेरे पास टू मल्टीप्लाइड बाय पी हो गया। गामा की वैल्यू हमें नहीं करनी, गामा की वैल्यू से हमें कोई मतलब नहीं है, गामा की वैल्यू क्वेश्चन में हमें गिवन भी नहीं है। एडियाबैटिक के केस में पीवी रेस टू गामा आपका कांस्टेंट होता है। ये जो गामा है ये आपका सीपी अपॉन सीवी होता है ना बेटा, अभी केटीजी में देखा था। तो PV raise to gamma will be equal to PA V by two raise to gamma, है ना। पीवी गामा अगर आपका कांस्टेंट है तो, तो यहाँ से पीए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two raise to gamma multiplied by P. तो देख सकते हो ना दोनों की वैल्यूज में ये गामा का फर्क आ गया। गामा की जो वैल्यू होती है वो हमेशा वन से बड़ी होती है क्योंकि CP is always greater than CV. तो इसका मतलब यही है कि जो एडियाबैटिक के केस में प्रेशर होएगा that will always be greater than the pressure in the case of isothermal process, है ना। Is it okay guys? Gamma atomicity नहीं होता बेटा, गामा एटॉमिसिटी नहीं बताता आपको, बताता है कि एटॉमिसिटी कितनी हो सकती है आपकी, ठीक है। एटॉमिसिटी पे डिपेंड करता है, एटॉमिसिटी के साथ अलग अलग होता है, बट गामा आपको एटॉमिसिटी की वो नहीं बताता। जैसे गामा की वैल्यू तो फाइव बाई थ्री आएगी, तो फाइव बाई थ्री आपकी मोनो एटॉमिक गैस की आ रही है, अगर एटॉमिसिटी तो वन हो गई ना बेटा उसकी, है ना। PA is greater than PI आ गया, तो that is the answer of this question, ठीक है। तो हमेशा आप जब प्रेशर की बात करते हो तो प्रेशर आपका एडियाबैटिक प्रोसेस में ज्यादा रहता है as compare to isothermal process. Is this okay guys? अगले क्वेश्चन पे चलें। अगला क्वेश्चन भी आपकी एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन ही है। इकरम मधु बेटा हैंड रेज्ड है, कुछ लिखा नहीं है मैंने स्क्रीन पे, स्क्रीन पॉज नहीं है, बस मैंने कुछ लिखा नहीं है अभी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The next question में हमें मेयर्स रिलेशन डिराइव करना है, तो वो भी आप लोगों का रिवाइज हो जाएगा। सबसे पहले बताओ कि फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics क्या होता है? What is the first law of thermodynamics? First law of thermodynamics आपका क्या होता है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के ऊपर बेस्ड होता है मैम, है ना। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics बेटा, अगर gamma is equal to one, gamma आपका हमेशा वन से बड़ा रहेगा तो एडियाबैटिक प्रोसेस में आपका जो प्रेशर आएगा it will always be greater than the pressure for isothermal process, no. बस इतना ही है और कुछ है ही नहीं। ठीक है शिवानी, ऑल राइट, बिल्कुल सही बोल रहे हैं सब बच्चे। फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ Thermodynamics होता है आपका कंजर्वेशन ऑफ़ एनर्जी के प्रिंसिपल पे based. It is based on the principle of conservation of energy. वो आपको यही चीज़ बोलता है कि भाई जितनी सिस्टम में तुम हीट ऐड करोगे, जितनी भी सिस्टम में तुम हीट ऐड करोगे, वो आपकी हीट कहाँ पे यूज अप होएगी। एक तो इंटरनल एनर्जी सिस्टम की चेंज करने में यूज अप हो जाएगी और एक जो भी बाकी वर्क डन होएगा उसके अंदर आपकी हीट यूज हो जाएगी। ठीक है, so that is what the first law of thermodynamics tells you, that dQ will be equal to du plus work done. This is what the third law of thermo, first law of thermodynamics tells us, है ना? कि इसकी स्टेटमेंट भी अगर आप लोगों को लिखनी है तो कैसे लिखोगे? हीट सप्लाइड, मतलब dQ की बात हो रही है, heat supplied to the system, heat supplied to the system is the sum of, is the sum of external work done, is the sum of external work done by the system, external work done by the system. तो ये हो गया आपका D and its increase in internal energy and increase in, stuck हो गई क्या? इतनी मेहनत से मैं लिख रही हूँ तो स्क्रीन स्टक हो गई। ठीक है, and increase in its internal energy. ठीक है, तो ये बोल रहा है आपका फ़र्स्ट लॉ। ये स्टेटमेंट में तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। डेरिवेशन पे आए फिर मेयर्स रिलेशन की, फ़र्स्ट पार्ट आपका हो गया, आपने फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ Thermodynamics को स्टेट कर दिया। अब सेकंड क्वेश्चन में आगे क्या लिखा हुआ है कि on its basis establish the relation between two molar specific heat for a gas. ठीक है, लिखने दो बेटा। अरे वो तो ले लिया करो ना, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, अभी पाँच मिनट में मैं नोट्स वैसे ही भेज दूँगी, तो दिक्कत आएगी नहीं आप लोगों को, दिक्कत आएगी ही नहीं बच्चों। ठीक है, चले आगे। बच्चे ऐसे बाकी बोर हो जाएँगे हमारे। नोट्स मिल जाते हैं यार, ये चीज को समझो, रिवाइज करो अपने आप, फटाफट लिख लिया करो थोड़े शॉर्ट नोट्स। देखो शॉर्ट नोट्स जरूरी होते हैं क्लासेस में, मैं ये नहीं बोलूँगी कि पेन पेपर लेकर ही मत बैठो, वो आपके लिए जरूरी है कि आप पेन पेपर लेके बैठो। शॉर्ट नोट्स में मतलब थोड़ी थोड़ी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लिख लिए, जैसे यहाँ पर ये स्टेटमेंट नहीं लिखी तो एटलीस्ट फ़र्स्ट लॉ का ये जो एक्सप्रेशन है वो आप लोग लिख लो, ठीक है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलो अब आगे चलते हैं। अब हमें दोनों के बीच में जो दोनों स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है ना उनके बीच में रिलेशन डिराइव करना है। इसका मतलब है कि आप लोगों को मेयर्स रिलेशन जो है वो डिराइव करना है। ठीक है, तो मेयर्स रिलेशन, अब मेयर्स रिलेशन की स्पेलिंग में मुझे थोड़ी कंफ्यूजन है कि M A Y E R है या फिर M E Y E R है, तो वो देख लेना, विजिबल नहीं है, एक सेकेंड अभी आ जाएगा, खाली मेयर्स ही लिखा है मैंने।
चलो मेयर्स रिलेशन है। एम ए होता है ना, मैंने अपने बुक में शायद एम ई लिख रखा है, जहाँ पे मैंने नोट्स बना रखे तो वो मैं रेक्टिफाई करूँगी। ठीक है, ये आपको मेयर्स रिलेशन डिराइव करना है। मेयर्स रिलेशन आपको बताता क्या है that CP minus CV is equal to R तो यही रिलेशन हम लोग डिराइव भी करने की कोशिश करेंगे that CP minus CV is to R कैसे आता है और ये हमारे पास आता फ़र्स्ट लॉ से ही है। So this is also an important relation ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है तो suppose consider n moles of ideal gas, consider n moles of ideal gas. Suppose आपके पास n moles हैं ऑफ़ आइडियल गैस ठीक है, फिर से स्क्रीन स्ट्रक हो गया थी ये वही वाला पार्ट हो गया जो कल क्लास में हो रहा था कि बार बार स्क्रीन स्ट्रक हो रही थी एक ही क्वेश्चन में, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था सबसे तो मान के चलो कि ये वाला क्वेश्चन भी आ सकता है। ठीक है, वो पहले भी इसी क्वेश्चन में स्टक हो रही थी। Consider n moles of ideal gas which is given इसी तरीके से ना आप अपने पेपर में भी लिखना, जो भी अगर आपको डेरिवेशन आई है तो इस तरीके की दो तीन लाइनें लिखना ज़रूर। ठीक है, दो तीन लाइनें ऐसी लिखनी ज़रूर है। Consider n moles of ideal gas which is given dQ amount of heat उसके अंदर आपने dQ amount of heat add करी है और उसका टेम्परेचर बढ़ गया है dt अमाउंट से। ठीक है which is given dQ amount of heat एक second which is given dQ amount of heat to raise its temperature, to raise its temperature by dt and change its internal energy, change internal energy by du. तो यहाँ पे आपको पता है कि भाई टेम्परेचर वगैरह सब कुछ चेंज हो रहा है, आपने कुछ ना कुछ हीट सिस्टम में दी है। फ़र्स्ट लॉ आपको क्या बोलता है? फ़र्स्ट लॉ की भी स्टेटमेंट आप लोगों को पता है कि फ़र्स्ट लॉ हमें बोलेगा ma'am dQ is equal to du plus work done है ना? यही मेरा फ़र्स्ट लॉ मुझे यही बोलता है। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ कि first law is equal to dQ is equal to du plus PdV यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी? नहीं मैम, ये नहीं समझ में आया, नहीं मैम, बहुत मुश्किल हो गया, क्या करवा दिया मैम? यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, चलो। तो अब अगर आपकी जो हीट है if heat is supplied at constant volume if heat is supplied at constant volume if heat is supplied at constant volume ठीक है, अगर आपकी जो हीट है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे आप सप्लाई कर रहे हो तो कांस्टेंट वॉल्यूम का क्या मतलब है? कांस्टेंट वॉल्यूम का क्या मतलब है? वर्क डन की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। डीवी की वैल्यू ज़ीरो है तो वर्क डन तो ज़ीरो हो गया। तो जो भी आपकी हीट रहेगी that will be equal to du only जो भी आपकी हीट रहती है that is equal to du only and now you guys know that CV is equal to dQ by dt ठीक है dQ by dt का यहाँ पे आपके पास फैक्टर आता है वन बाय एन का भी फैक्टर आता है, क्योंकि हमारे पास एन नंबर ऑफ़ मोल्स है। तो CV is equal to one by N dQ upon dt होता है। तो अगर यहाँ पर dQ की जगह मैं du लिख दूँ तो यहाँ से मेरे पास du की वैल्यू आती है एनसीवी dt के बराबर। Is this okay guys NCV dt के बराबर वैल्यू आ गई du की। ठीक है, ये इजी है, वही मैं बता रही हूँ दिस इज़ इजी यहाँ तक क्लियर है? अब इसके सेकंड केस में, अब सेकंड केस में now suppose now suppose we are supplying heat, we are supplying heat at constant pressure. We are supplying heat at, मेरे पास जगह खत्म हो गई, कांस्टेंट प्रेशर। ठीक है, अब अगर हमारे पास कांस्टेंट प्रेशर है तब क्या होगा? कांस्टेंट प्रेशर के केस में क्या होता है? कांस्टेंट प्रेशर के केस में कुछ खास नहीं होता। सीपी की जो वैल्यू होती है it is equal to one by N dQ upon dt at constant pressure. तो यहाँ से आप ये जो dQ है इसकी वैल्यू लिख सकते हो as nCp dt। Is this okay guys? यहाँ तक क्लियर है? dQ की वैल्यू हमने nCp dt लिख दी, du की वैल्यू हमने लिख दी कितनी, nCv dt। तो इसको अब मैं फ़र्स्ट लॉ में सब्सटीट्यूट कर सकती हूँ। फ़र्स्ट लॉ हमारे पास है dQ is equal to du plus PDV। तो ये वाली चीज मैं फ़र्स्ट लॉ में सब्सटीट्यूट कर सकती हूँ। इसका मतलब मेरे पास क्या आ जाएगा, nCp dt must be equal to nCv dt plus PDV। Is this okay guys? यहाँ तक सबको विजिबल है? बॉक्स कहाँ से आया मतलब बच्चों? शिवानी मेरे को आपका डाउट समझ नहीं आया। ठीक है बेटा, dQ is equal to du plus PDV है ना, dQ की वैल्यू हमने निकाल ली कांस्टेंट वॉल्यूम पे, du की वैल्यू NCV dt आती है। बेटा वॉल्यूम अगर आपकी जीरो हो जाती है, अगर आपका कांस्टेंट वॉल्यूम की आप बात कर रहे हो तो वर्क डन की वैल्यू जीरो रहती है, तो जो हीट की वैल्यू है वो आपकी du के बराबर हो जाती है, है ना। Work done is equal to PDV होता है ना, तो अगर वॉल्यूम चेंज नहीं हो रही, dV की वैल्यू जीरो है तो वर्क डन भी जीरो हो जाएगा। तो du की जो वैल्यू है that comes out to be equal to nCv dt। अब यहाँ पे जब आप सीपी पे देखते हो कांस्टेंट प्रेशर पे, तो ये आपका एक्सप्रेशन होता है, ये तो हमने डेफिनेशन में ही पढ़ा है। यहाँ से मैं dQ की वैल्यू लिख सकती हूँ nCp dt। तो अब इसको सॉल्व कर सकते हैं ना थोड़ा बहुत। आपको एक और चीज पता है कि आइडियल गैस में PV is equal to nRT, तो PdV will be equal to what, nRdt। So now I can substitute that here as well. बस मेरे पास आंसर आ जाएगा बेटा, nCpdt, हाँ n आपका नंबर ऑफ मोल्स है बेटा, nCpdt will be equal to nCvdt plus nRdt। Cut जाएगा सब कुछ, यहाँ से n cut गया, dt cut गया, n cut गया, dt cut गया, n cut गया, dt cut गया, बट अब बचा क्या आपके पास, Cp is equal to CV plus R। यही तो आपका मेयर्स रिलेशन, यही तो है आपका Mayer's relation, Cp minus CV is equal to R।
This is your Mayer's relation. Is this okay guys? ठीक है, अच्छी डेरिवेशन है, सिंपल डेरिवेशन है। बेटा लास्ट वाले पोर्शन में मैंने खाली फ़र्स्ट लॉ में सब्सटीट्यूट कर दिया, डीयू की वैल्यू आपकी मैंने लिख दी एनसीवी डीटी, डीक्यू की वैल्यू मैंने लिख दी एनसीपी डीटी, पीडीवी आपके पास वर्क डन था ही। हमारे पास ये आइडियल गैस इक्वेशन है, तो आइडियल गैस इक्वेशन से पीडीवी की वैल्यू मैं लिख सकती हूँ एनआरडीटी, है ना। आइडियल गैस इक्वेशन से पीडीवी की वैल्यू हम एनआरडीटी के इक्वल लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जब मैं सब्सटीट्यूट कर दूँगी सीपी की वैल्यू आ जाएगी सीवी प्लस आर. तो वही तो आपका होता है ये मेयर्स रिलेशन, यही तो होता है ना बच्चा। क्लियर है? आगे चलूं? Is it clear guys? आगे चलें, एक दो क्वेश्चन और सॉल्व कर लें, ठीक है। उसके बाद ऑसिलेशन चैप्टर पढ़ेंगे। ऑसिलेशन ऐसे मेरा फेवरेट चैप्टर है, तो उसमें मेरे को ऐसे थकावट वकावट नहीं होती, है ना। मैजिक है, अच्छी डेरिवेशन है, genuinely this is a good derivation, ये अच्छी डेरिवेशन है, और अगर ये आ गई तो, तो आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। चलो अब आगे देखते हैं। मैंने अगला क्वेश्चन पे हिला दिया, मेरी स्क्रीन वहीं पर रुकी हुई है, ऐसे मैं चलने लगी जमीन थम गई। नहीं यार, कोई अजीब सा गाना है ये मेरे दिमाग में। ऑल राइट, तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ आप लोग कि गैस की दो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्यों होती है? अगर आप सॉलिड की बात करते हो या लिक्विड की बात करते हो तो उनकी खाली एक ही स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है, बट गैस के केस में आपकी दो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है। ऐसा क्यों? Why does that happen? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गैसेस जो होती है ना वो आपकी हाईली कंप्रेसिबल होती हैं। सॉलिड जो होते हैं वो आपके हाईली कंप्रेसिबल नहीं होते। अगर आप टेम्परेचर चेंज करते हो तो सॉलिड की वॉल्यूम चेंज नहीं होती, है ना। लिक्विड की भी आपकी वॉल्यूम चेंज नहीं होती अगर आप टेम्परेचर चेंज कर रहे हो तो। बट गैसेस आपकी हाईली कंप्रेसिबल है क्योंकि यहाँ पर आप अगर टेम्परेचर चेंज करते हो तो आपकी वॉल्यूम भी चेंज होती है और प्रेशर भी चेंज होता है। तो आप एक ही टाइम पे दो चीजों को मेजर नहीं कर सकते। सो that is why आप वॉल्यूम कांस्टेंट कंसिडर करके स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी मेजर करते हो और फिर आप प्रेशर कांस्टेंट करके स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी मेजर करते हो। तो इसका रीजन यही है कि गैसेस आपकी हाईली कंप्रेसिबल होती हैं। On changing, on changing temperature, on changing temperature, अगर आप टेम्परेचर चेंज करते हो on changing temperature both pressure and volume change. ठीक है, सॉलिड के केस में यही होता है कि आपकी वॉल्यूम चेंज नहीं होती है, प्रेशर आपका चेंज हो सकता है बट आपकी वॉल्यूम चेंज नहीं होती। ठीक है, एक सेकेंड बेटा, अभी विजिबल है। So that is why gases की आपकी दो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है, एक आपकी सीपी और एक आपकी CV. Is this first question clear guys? ये पहला क्वेश्चन समझ में आया?
पहला क्वेश्चन समझ में आया? यस मैम जी वेरी गुड अब सेकंड पार्ट पे आ जाओ, इसका सेकंड पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले मुझे ये बताओ सीपी और सीवी में से वैल्यू बड़ी किसकी होती है? वैल्यू किसकी बड़ी होती है? सीपी की। क्यों बड़ी होती है? CP is greater why is CP greater why I want the reason why चलो, दोनों के बारे में डिस्कस करते हैं सीवी और सीपी सीवी का मतलब है कांस्टेंट वॉल्यूम तो कांस्टेंट वॉल्यूम के केस में हमने देखा वर्क डन आपका ज़ीरो रहता है। कांस्टेंट वॉल्यूम के केस में हमने देखा आपका वर्क डन ज़ीरो रहता है। रहता ही नहीं रहता। CP is equal to CV plus R होता है बेटा, पर क्यों होता है? ज़्यादा क्यों होता है? ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि जब आप वॉल्यूम की बात कर रहे हो कांस्टेंट वॉल्यूम पे आपका वर्क डन ज़ीरो होता है। तो इस सिचुएशन में जो भी आप हीट प्रोवाइड करते हो, वो आपका टेम्परेचर चेंज करने में मस्ट यूटिलाइज हो जाती है। है ना? जो भी आप हीट प्रोवाइड कर रहे हो, वो आपकी डायरेक्टली टेम्परेचर चेंज करने में डायरेक्टली आपकी इंटरनल एनर्जी चेंज करने में यूज़ हो रही है। ठीक है? तो आपको जितनी हीट चाहिए, वही आपकी एग्जैक्टली टेम्परेचर चेंज करने में डायरेक्टली यूज़ हो रही है। तो वही तो आपकी स्पेसिफिक हीट होती है ना, कि कितनी हीट चाहिए हमें टेम्परेचर चेंज करने के लिए। अब अगर मैं सीपी की बात करती हूँ तो यहाँ पे वर्क डन ज़ीरो नहीं होता। कांस्टेंट प्रेशर पे वर्क डन जो होता है वो आपका ज़ीरो नहीं होता। तो जो आपकी हीट होगी, वो आपके इंटरनल एनर्जी में तो चेंज करने में जाएगी ही जाएगी। साथ साथ में आपके पास वर्क डन भी आएगा। साथ साथ में आपके पास वर्क डन भी आएगा। तो सीपी वाला जो केस है कांस्टेंट प्रेशर वाला जो केस है, उसके अंदर आपकी हीट दो जगह पे यूटिलाइज हो रही है। एक तो आपके वर्क डन में और एक आपके इंटरनल एनर्जी के चेंज में। तो दैट इज़ वाई जो टेम्परेचर आपका चेंज करना है, उसमें उसको टाइम लग जाएगा, उसमें उसको ज़्यादा हीट की रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि थोड़ी बहुत हीट आपकी वर्क डन के अंदर भी काम में ली जा रही है। ये चीज़ समझ में आई कि सीपी की वैल्यू बड़ी क्यों होती है सीवी से? कुछ नहीं लिखा है बेटा, मैंने इतना ही लिखा है, अभी कुछ खास लिखा नहीं है। ठीक है बेटा वर्क डन ज़ीरो हो जाता है ना, अगर आपकी वॉल्यूम कांस्टेंट रहती है तो वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वर्क डन ज़ीरो हो गया। वॉल्यूम कांस्टेंट है पीडीवी होता है ना वर्क डन बेटा। अभी पढ़ा था यार, अभी तो कही थी मेयर्स रिलेशन की डेरिवेशन अभी तो पढ़ी थी ये सेम चीज़। है ना? वॉल्यूम कांस्टेंट का मतलब होता है कि पीडीवी की वैल्यू ज़ीरो हो गई ना तो वर्क डन आपका ज़ीरो हो गया। वर्क डन ज़ीरो होने की वजह से क्या हुआ? जो आपकी हीट एनर्जी है वो पूरी की पूरी आपकी टेम्परेचर चेंज करने में यूज़ हो जाएगी, गैस की इंटरनल एनर्जी में जाएगी तो टेम्परेचर तो चेंज हो रहा है। सीपी के केस में आपकी जो ये हीट एनर्जी है वो टेम्परेचर भी चेंज करेगी और साथ साथ में वो वर्क डन में भी यूज़ होगी तो इसलिए आपको ज़्यादा हीट एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी टेम्परेचर चेंज करने के। क्लियर है ये चीज़? ठीक है, अब ये तीसरा वाला पार्ट कर लेते हैं कि इनका रेशियो और इनके बीच का डिफरेंस क्या सिग्निफाई करता है। तो सबसे पहले रेशियो की सिग्निफिकेंस बताओ। CP upon CV is equal to gamma होता है हमारे पास।
हाँ बिल्कुल सही राजेश बेटा, बिल्कुल सही बोल रहे हो। एग्जैक्टली यही चीज आपको लिख के आनी है पेपर में। सब बच्चे इसको कॉपी कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। बिल्कुल सही उन्होंने चीज लिखी है। इंग्लिश में अगर लिखने की दिक्कत हो तो ये वाली सेम चीज आप कॉपी करके लिख सकते हो, ठीक है। तो बेटा ये जो गामा होता है ना, इसको हीट कैपेसिटी का रेशियो बोला जाता है। This gamma is known as ratio of heat capacity, heat capacity ratio होता है। और इसका काम यही होता है कि टेम्परेचर पे भी ये डिपेंड करता है, और इस रेशियो को यूज करके you can differentiate gases, ठीक है। आप गैसेस के बेस पे डिफरेंशिएट कर सकते हो। You can differentiate between gases by looking at this ratio. You can differentiate between gases, है ना। मोनोएटॉमिक गैस के लिए इसकी वैल्यू अलग रहती है, डायटोमिक गैस के लिए इसकी वैल्यू अलग रहती है, ट्राइएटॉमिक गैस के लिए इसकी वैल्यू अलग रहती है। तो ये आपको वो इंफॉर्मेशन देता है कि आपकी गैस कौन सी यूज में हो रही है। So that is why it is important. Is this okay guys? ठीक है। और सीपी माइनस सीवी की वैल्यू कितनी होती है? सीपी माइनस सीवी की वैल्यू आपके पास आ गई आर के बराबर। तो ये आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है। R is your universal gas constant, ठीक है। R is your universal gas constant. और ये जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, एक तरीके से आप ये भी देख सकते हो कि ये एक्सेस, जो आपको एक्सेस हीट की जरूरत पड़ रही है सिस्टम में काम करने के लिए, तो ये वो आपका रिप्रेजेंट कर रहा है। This is the excess heat which is required in the system to perform some work. Visible है बच्चों अभी सबको? ठीक है, क्योंकि सीपी के केस में कुछ एक्स्ट्रा वर्क डन हो रहा है, सीवी के केस में वर्क डन नहीं हो रहा। तो सीपी माइनस सीवी जो एक्स्ट्रा वर्क डन हो रहा है सिस्टम के अंदर, वो रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, स्टक नहीं है बेटा, इतना ही लिखा है मैंने। ये हीट कैपेसिटी रेशियो और आर की वैल्यू ही तो लिखनी है। सी पार्ट दोबारा बता दूं बेटा, दोनों का रेशियो होता है आपका गामा के बराबर, CP upon CV is equal to gamma. ये आपका हीट कैपेसिटी का रेशियो होता है। केटीजी में पढ़ा था ना हमने कि ये आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम पे डिपेंड करता है। अभी तो हमने इसकी वैल्यू भी निकाली थी, क्या निकाली थी कि gamma is equal to one plus two upon N. तो ये गामा जो है वो आपको बताता है कि आपके पास कौन सी टाइप की गैस है, मोनोएटॉमिक गैस है, डायटोमिक गैस है, ट्राइएटॉमिक गैस है, उसकी कितनी डिग्रीज ऑफ फ्रीडम है, ये सारी चीजें आपको गामा की वैल्यू से पता चल जाती हैं। फिर CP minus CV is equal to R आपके पास आता है मेयर्स रिलेशन से। ये जो आर है ये आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है। तो हम लोगों ने क्या देखा कि सीपी वाला जो केस है, एन कहाँ है बेटा, एन आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम है, एफ लिख देती हूँ। अभी निकाला था ना पिछली क्लास में, तो निकाला था ये expression, degree of freedom F है ना आपका, ठीक है। फिर सीपी माइनस सीवी आपका आर के बराबर होता है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है। तो ये क्या बता रहा है, ये एक तरीके से ये आपको बता रहा है कि भाई कितना एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ रहा है मुझे सिस्टम में, प्रेशर अगर मेरा कांस्टेंट है तो मुझे कितना एक्स्ट्रा वर्क डन करना पड़ रहा है ताकि मैं उसको सेम सिचुएशन में ला पाऊं। Is it okay guys? Now is it okay?
ठीक है, ए वाला पार्ट दोबारा बता दूँ बेटा। ए वाला पार्ट तो ये है कि गैस की दो टाइप की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्यों होती है, क्योंकि गैसेस जो होती हैं वो आपकी कंप्रेसिबल होती हैं हाईली, ठीक है। उनको आप अगर आप टेम्परेचर चेंज करते हो तो उसके प्रेशर में भी बहुत तगड़ा चेंज आता है, उसके वॉल्यूम में भी बहुत तगड़ा चेंज आता है, ठीक है। सो दैट इज वाई हमें दो टाइप की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी चाहिए होती है ताकि हम उसके नेचर को डिस्क्राइब कर पाए। ऑल राइट बेटा, डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू है ना, degree of freedom monoatomic gas में हम लोगों ने देखी थी कि ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम रहती है और रोटेशनल रहती है, ठीक है। तो पाँच डिग्री ऑफ फ्रीडम रहती है आपकी मोनोएटॉमिक गैसेस के केस में, आई थिंक ट्रांसलेशनल प्लस, नहीं नहीं मोनोएटॉमिक के केस में तो खाली ट्रांसलेशनल रहती है आपके पास, तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम आपके पास होती है। डायटोमिक गैस के केस में आपके पास तीन ट्रांसलेशनल होती है, दो रोटेशनल होती है, है ना। और अगर आप ट्राइएटॉमिक गैस की बात करते हो, पॉलीएटॉमिक गैस की बात करते हो, तो उसके पास तीन रोटेशन, तीन ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है, ठीक है। ये जब हम केटीजी रिवाइज कर रहे थे तब भी हम लोगों ने स्टडी किया था। यहाँ तक सबको समझ में आया? ठीक है, ऐसे क्लास खत्म होने का टाइम आ गया है तो एक बार इतने ही क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं अभी आज की क्लास में। अब इसके बाद थोड़े से जो भी आप लोगों के डाउट्स हैं, जो भी आप लोगों की दिक्कतें हैं, वो डिस्कस कर लेंगे आज, मतलब अभी वाली क्लास में। इसके बाद इसके जो अगली वाली क्लास है उसके अंदर हम ऑसिलेशंस वाला चैप्टर पढ़ेंगे। तो ऑसिलेशंस वाले चैप्टर की भी अटेंड करना, अच्छे उसके क्वेश्चंस हैं, एनर्जी वाला पार्ट उसमें इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता है, और जो जनरल एक्सप्रेशन होता है डिस्प्लेसमेंट वाला, वो वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, तो वो भी चीज हम डिस्कस कर लेंगे। All right.